राधे कृष्णा भक्तों, SONI TALENTHUB पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के सामने एक और वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ। तो भक्तों, आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कि यदि आप एक से अधिक दीपक लगाते हैं, यानी कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पांच दीपक लगाकर पूजा करते हैं, बहुत सारे लोगों लोग जो हैं वो दो तीन ऐसे करके जो भी है वो अपना आ, संख्या जो है दीपक का वो बढ़ाकर या फिर कितनी भी संख्या में अगर दीपक लगाते हैं और वो पूजा करते हैं और वो उन सारे दीपकों में फूल बनते हैं, तो इसका क्या अर्थ होता है, आज मैं आपको इस वीडियो के द्वारा जो है यही जानकारी देने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी लंबा नहीं करते हुए आइए हम अपनी जानकारी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात कि आप सब जानते हैं कि दीपक में फूल बनना एक दैवीय क्रिया है और जो दीपक में फूल बनते हैं वो बहुत ही शुभ संकेत है। यदि आप पूरे विधिवत ढंग से पूजा करते हैं, पूरे निष्ठा के साथ, प्रेम के साथ भगवान की पूजा करते हैं, अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं, तो आपके दीपक में अवश्य फूल बनेंगे। ये हर किसी के दीपक में फूल जो बनना है वो मतलब ये पॉसिबल ये नहीं है, ये संभव नहीं है कि हर किसी व्यक्ति के दीपक में ही फूल बने। लेकिन जो भी व्यक्ति के दीपक में फूल बनते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सौभाग्यशाली होते हैं और आप उनमें से एक हैं। तो भक्तों, बहुत सारे ऐसे भक्त हैं जो एक दीपक जो है अपने इष्ट देव को लगाते हैं और एक दीपक या फिर उससे अधिक संख्या में जो है वो अपने और भी देवी देवता को लगाते हैं दीपक। तो बात यह है कि यदि आप बहुत सारी संख्याओं में एक दो तीन चार संख्याओं में या जितनी भी संख्याओं में दीपक लगा रहे हैं, वे सारे दीपक में यदि फूल बनते हैं एक समय में या फिर पूजा के दौरान, तो इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ जो होता है वो बहुत ही शुभ होता है। सबसे पहली बात कि मैं आपको बता दूं कि आपने जिन जिन देवी देवताओं के लिए दीपक लगाया है, वे सभी देवी देवताओं ने आपकी पूजा जो है, आपकी, आपने जो मन से, भक्ति भाव से, जो भी श्रद्धा से आपने उनकी सच्चे मन से जो पूजा की है, वे जो है उनके द्वारा स्वीकार की गई है और आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण होगी और आपको वो देवी देवता आशीर्वाद दे रहे हैं कि वे आपकी पूजा से पूरी तरह से संतुष्ट हैं, प्रसन्न हैं। तो दीपक एक से अधिक में भी यदि फूल लगे तो आपका, आपको यही समझना है कि वे देवी देवता आपसे प्रसन्न हैं। बहुत सारे लोग हैं जिनके इष्ट देव को केवल दीपक लगाते हैं, अगर उसमें फूल आए तो आप समझिए कि आपके इष्ट देव आपसे प्रसन्न हैं। यदि आप अन्य किसी देवी देवताओं के नाम पर दीपक लगाते हैं तो आप समझ जाइए यदि उस दीपक में फूल निकलते हैं या लौंग लगते हैं या उसमें जो आशीर्वाद के तौर पे कोई आकृति बनती है कोई देवी देवताओं की, तो आप समझ लीजिए कि आपको जो है उन देवी देवताओं का आशीर्वाद मिल चुका है।
उनकी कृपा आपके ऊपर बन चुकी है। इसका अर्थ यही है कि आप जो भी देवी देवता को लगा रहे हैं उनके द्वारा आपकी पूजा स्वीकार की गई है। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप सभी का मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे, जय माता दी।